नमस्कार, मैं Prahlad Kumar Meena, associate professor, political science, BSR government arts college Alwar. इस ई क्लास में आप सभी का स्वागत है। यह video BA part first, paper second, भारतीय प्रतिनिधि राजनीतिक विचार को में से जो लोकमान्य तिलक के विचार हैं, उनके संदर्भ में हमने पहले भी तीन वीडियो बनाए हैं और उन्हीं के राजनीतिक विचारों का विश्लेषण आज हम इस वीडियो के माध्यम से करेंगे। इससे पहले के वीडियो में हमने तिलक के राष्ट्रवादी संबंधी विचारों की, सामाजिक विचारों की और उनके जीवन परिचय आदि के बारे में चर्चा की। आज हम इस वीडियो में उनके राजनीतिक विचारों की चर्चा करेंगे। राजनीतिक विचार, चूँकि लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय आंदोलन या स्वाधीनता आंदोलन में उग्रवादी विचारक के रूप में या उग्रवादी विचारधारा को मानने वालों के रूप में जाने जाते हैं। उनका प्रसिद्ध नारा भी आज तक याद किया जाता है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा। और उनके दो साप्ताहिक जो समाचार पत्र मराठा और केसरी तथा जेल में उन, जेल में रहते हुए उनकी दो रचनाएँ architect Vedas home, Vedas in home और दूसरा गीता रहस्य। दो उत्सव भी उन्होंने राजनीतिक स्वाधीनता प्राप्त करने के लिए ही जन आंदोलन के रूप में शिवाजी और गणपति उत्सव मनाए, मनाना प्रारंभ किया। उसी कड़ी में हम आज उनके राजनीतिक विचारों का विश्लेषण इस वीडियो के माध्यम से कर रहे हैं। पहला जो उनका राजनीतिक विचार है, स्वदेशी व बहिष्कार संबंधी विचार।
वैसे तो स्वदेशी के विचार का सूत्रपात तिलक से पूर्व स्वामी दयानंद द्वारा किया गया था, किंतु तिलक ने इस विचार को न केवल लोकप्रियता प्रदान की, अपितु इसे ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध भारतीयों के विरोध की अभिव्यक्ति का एक प्रभावशाली माध्यम भी बनाया। तिलक के अनुसार स्वदेशी का विचार आर्थिक व नैतिक दोनों दृष्टियों से भारतीयों के हितों के अनुरूप करना था। स्वदेशी और बहिष्कार यानी कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के माध्यम से ब्रिटिश साम्राज्य की स्थापना भारत में हुई। और तो उनका कहना था कि जो एक व्यापारिक कंपनी है, उसके माल को अगर हम नहीं खरीद कर हम हमारे स्वदेशी सामान का इस्तेमाल करेंगे तो ब्रिटिश साम्राज्य की आर्थिक जड़ें कमज़ोर होंगी और वो कमज़ोर होंगी तो स्वतः ही हिंदुस्तान की आज़ादी में एक बहुत बड़ा औचित्यपूर्ण और सार्थक कदम होगा। इसी प्रकार से बहिष्कार बहिष्कार यह है कि विदेशी सामान का, विदेशी न्यायालयों का, विदेशी शिक्षा का बहिष्कार करना उनका ये राजनीतिक विचारों में सम्मिलित था। स्वदेशी और बहिष्कार तिलक के चिंतन के और तिलक द्वारा अपनाए गए दो सबसे महत्वपूर्ण साधन थे। तिलक ने केसरी जो उनका समाचार पत्र था, जिसके संपादक थे वो, में लिखा था कि हमारा राष्ट्र एक वृक्ष की तरह है, जिसका मूल तना स्वराज्य है और स्वदेशी व बहिष्कार उसकी शाखाएँ। स्वदेशी का शाब्दिक अर्थ है अपने देश में बनी वस्तुओं को खरीद, खरीदना व इस्तेमाल करना, तथा बहिष्कार का शाब्दिक अर्थ है विदेशों में बने माल का, माल को खरीदने और प्रयोग में लाने से मना करना। चूँकि ये विचार इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि अगर स्वदेशी या अपने स्वयं के देश के उत्पादकों को काम में लेंगे और विदेशी सामान का बहिष्कार करेंगे, दोनों एक दूसरे के पूरक हैं और उससे भारत की आर्थिक स्थिति कम मजबूत होगी तथा ब्रिटिश साम्राज्य की आर्थिक स्थिति कमज़ोर होगी। स्वदेशी और बहिष्कार दोनों ही आर्थिक धारणाएँ हैं। दोनों का लक्ष्य एक ही था और वह यह था कि भारतीय उद्योग का पुनरुद्धार और देश का आर्थिक विकास करना। तिलक ने स्वदेशी संबंधी धारणा का प्रयोग केवल आर्थिक रूप में ही नहीं किया, अपितु इसको एक राजनीतिक रूप में भी किया। तिलक बहिष्कार वह स्वदेशी के विचार का पूरक मानते थे। वे बहिष्कार को एक प्रभावशाली अस्त्र मानते थे और उसकी सफलता में उनका पूर्ण विश्वास था। उनका दृढ़ विश्वास था कि बहिष्कार को एक व्यापक आंदोलन के रूप में अपना लिया जाए तो ब्रिटिश सत्ता से भारत की स्वतंत्रता के लिए किसी और साधन या हथियार की आवश्यकता ही नहीं रह जाएगी। स्वदेशी और बहिष्कार के अतिरिक्त उनका एक और विरोध का जो मापदंड था या तरीका था या विचार था, वो था निष्क्रिय प्रतिरोध। मतलब ये स्वदेशी को अपनाना और विदेशी माल का बहिष्कार करना, ये आपस में एक दूसरे के पूरक तो हैं ही, साथ ही निष्क्रिय प्रतिरोध के प्रतीक के रूप में भी हम इसको मान सकते हैं। निष्क्रिय प्रयोग संबंधी जो विचार तिलक के थे, वो निष्क्रिय प्रतिरोध तिलक के बहिष्कार के विचारों का ही एक संगठित पक्ष था। निष्क्रिय प्रतिरोध का अर्थ है ब्रिटिश शासन के संचालन में जनता द्वारा सहयोग नहीं देना। निष्क्रिय प्रतिरोध मतलब यानी कि ब्रिटिश सरकार के जो भी आदेश हैं या उनके शासन संचालन के जो व्यवस्था है, उसमें उसमें भारतीयों को किसी भी प्रकार का सहयोग नहीं देना, ये निष्क्रिय प्रतिरोध था। तिलक की दृढ़ मान्यता थी कि शासितों के सहयोग के बिना शासन चलाया जाना असंभव है। ये बिल्कुल सही विचार है। अगर शासित <clears throat> शासन चलान, चलाने वाले के आदेशों को या उसके सहयोग में अपना योगदान नहीं दे तो वो शासन चलाना असंभव है। निष्क्रिय प्रतिरोध में ब्रिटिश शासन की नौकरियाँ, उपाधियों का, सार्वजनिक समारोहों का और आंदोलनों का तथा अदालतों का बहिष्कार व लगान और अन्य प्रकार के कर न देना इसमें सम्मिलित किए गए थे। निष्क्रिय प्रतिरोध उनके अनुसार ऐसा उपाय था जिसके द्वारा जनता हिंसक साधनों को अपनाए बिना ही स्वराज की प्राप्ति के लिए प्रभावी ढंग से आंदोलन कर सकते थे। राजनीतिक शिक्षा, तिलक के अनुसार शिक्षा युवकों में देश की सेवा व स्वाधीनता के लिए समर्पित करने वाली होनी चाहिए। राजनीतिक शिक्षा के माध्यम से युवकों को देश की परिस्थितियों से परिचित करवाया करवा कर उसमें स्वाधीनता प्राप्ति का संकल्प जगाना चाहते थे। शिक्षा संबंधी जो विचार उनके थे, वो एक महान शिक्षा शास्त्री थे।
और शिक्षा शास्त्री इस रूप में थे क्योंकि उन्होंने फर्ग्यूसन कॉलेज, दक्षिण शिक्षा समाज और स्वदेशी शिक्षा की बात की थी और स्वयं उन्होंने बढ़ चक, बढ़, आगे बढ़कर इस सं, इन संस्थानों का संचालन और इनकी स्थापना में बड़ा योगदान दिया। लोकमान्य तिलक एक महान शिक्षा शास्त्री भी थे। तिलक तथा आगरकर को महाराष्ट्र में शिक्षा का प्रेरणा माना गया है। तिलक का कहना था कि पढ़ना लिखना ही शिक्षा नहीं है, शिक्षा वही है जो हमें जीविकोपार्जन के योग्य बनाए। यानी कि पढ़ लिख कर डिग्रियाँ प्राप्त करना शिक्षा नहीं है। और आज भी ये जो उनका विचार है वो सही साबित सही है। शिक्षा वही है जो हमें जीविकोपार्जन के योग्य बनाए, देश का सच्चा नागरिक बनाए और हमें पूर्वजों का ज्ञान तथा अनुभव दे। उन्होंने जनवरी 1980 में न्यू इंग्लिश स्कूल तथा 20 नवंबर उन्नीस सौ चौरासी को दक्षिणी शिक्षा समाज की स्थापना की। स्वदेशी आंदोलन के अंतर्गत समस्त समर्थ विद्यालयों की स्थापना की। इन स्कूलों का मुख्य उद्देश्य निःशुल्क शिक्षा देना व व्यक्ति के सर्वांगीण विकास में सहयोग देना था। तिलक की शिक्षा योजना में भारतीय पाश्चात्य पद्धतियों का समन्वय देखा जा सकता है, जो इस प्रकार है। औद्योगिक शिक्षा पाठ्यक्रम में शामिल हो। उनका जो शिक्षा संबंधी जो विचार था उसमें पाश्चात्य पद्धतियों को उन्होंने सम्मिलित किया था और उसमें जो पहला विचार उनका था कि औद्योगिक शिक्षा पाठ्यक्रम में शामिल हो। तिलक का मानना था कि शिक्षा इस प्रकार की हो जिससे व्यक्ति अपने आजीविका कमा सके तथा अपने जीवन की कठिनाइयों का मुकाबला कर सके। दूसरा, शिक्षा मातृभाषा में दी जाए, क्योंकि मातृभाषा में दी गई शिक्षा मन और मस्तिष्क पर गहरा प्रभाव डालती है। और तो और तत्कालीन समय में अंग्रेज़ अपने अंग्रेज़ साम्राज्य द्वारा इंग्लिश स्कूलों की स्थापना करके अंग्रेज़ी शिक्षा दी जा रही थी। इसलिए भी उनका ये ज़ोर था कि अगर हम अंग्रेज़ी सीख गए तो हम मातृभाषा के नकार नहीं, नकारना नहीं चाहिए, इसलिए शिक्षा मातृभाषा में दी जाए, इसके वो समर्थक थे। तिलक ने मातृभाषा के माध्यम से शिक्षा देने पर बल दिया। उनका मानना था कि जो शिक्षा मातृभाषा में सात आठ वर्ष में सीखी जा सकती है, उसे अंग्रेज़ी में सीखने में बीस से पच्चीस वर्ष लग जाते हैं। तीसरा जो उनका विचार था, धार्मिक शिक्षा पर बल।
तिलक धार्मिक भाषा पर ज़ोर देते थे और कहा करते थे कि किसी को अपने धर्म पर अभिमान कैसे हो सकता है? यदि वह अपने धर्म से अनभिज्ञ हो। धार्मिक शिक्षा के अभाव के कारण ही भारत में ईसाई मिशनरीज की स्थापना होती जा रही है। अतः भारतीयों को धार्मिक शिक्षा सिखाई जानी चाहिए या धार्मिक शिक्षा दी जानी चाहिए। चौथा जो शिक्षा संबंधी जो उनका विचार था, जिसमें पाश्चात्य विचार को, पाश्चात्य शिक्षा का भी, को भी शामिल किया गया, लेकिन मातृभाषा को भी उन्होंने प्रारंभिक शिक्षा के रूप में अपनाने पर ज़ोर दिया। एक राष्ट्र भाषा व एक लिपि का समर्थन। भाषा भे, भाषा भेद से देश विभाजित होता है और ऐसा तिलक का मानना था। अतः देश की एकता के लिए एक एक लिपि, एक भाषा होनी चाहिए और वो पहले व्यक्ति थे जिन्होंने देवनागरी लिपि में लिखी हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने का सुझाव दिया था। इस प्रकार से राष्ट्र के प्रति जो उनका योगदान है वो उग्र राष्ट्रवाद के रूप में हो, चाहे शिक्षा के रूप में हो, चाहे निष्क्रिय प्रतिरोध, स्वदेशी अपनाना, बहिष्कार, विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार का हो, स्वदेशी माल का इस्तेमाल उपयोग करना हो, चाहे सामाजिक व्यवस्था की बात हो, उनका योगदान अतुलनीय है। और इसी विचारों और उनके द्वारा किए गए कार्यों के कारण उनको लोकमान, लोकमान्य की उपाधि दी गई और उनके विचारों को आज भी भारतीय राजनीति में एक बहुत बड़ा प्रभाव उनका देखा जा सकता है। चाहे वो शिक्षा की एक राष्ट्र, एक भाषा, एक लिपि का समर्थन की बात हो, चाहे शिक्षा को मातृभाषा की हो, चाहे औद्योगिक शिक्षा को पाठ्यक्रम में शामिल करना हो, इत्यादि कार्यों के द्वारा उनका जो योगदान है वो अतुलनीय है, महत्वपूर्ण है। और राजनीतिक विचारों के परिप्रेक्ष्य में उन्होंने जो अपने विचार दिए उनका एक अपना महत्वपूर्ण है। उग्रवाद उनका अहिंसक तरीकों द्वारा भी, उग्रवादी होने के बाद का के बाद भी उनके विचारों में अहिंसक होने की प्रेरणा देखी जा सकती है। आज की वीडियो में इतना ही। धन्यवाद। घर में रहें, सुरक्षित रहें, अति आवश्यक होने पर ही घरों से, अपने घर से बाहर जाएँ और बाहर जाते समय मास्क का प्रयोग और उचित दूरी का यथासंभव ध्यान रखें। धन्यवाद।